भाग सात, अटेंशन, अवधान। सरल भाषा में अवधान का अर्थ होता है ध्यान देना। इसके पीछे दो बातें होती हैं, एक मनोवृत्ति, दूसरा अभिरुचि। परिभाषा, अटेंशन एक मानसिक प्रक्रिया है जो व्यक्ति को अनेक उत्तेजकों में से केवल एक या सीमित कुछ उत्तेजकों के संबंध में सचेतन करता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अटेंशन, अवधान की निम्नलिखित विशेषताएँ हैं। एक, मेंटल प्रोसेस, दूसरा, अच्छा इसका हिंदी मानसिक प्रक्रिया, मैं हिंदी बोल रहा हूँ, प्रयोजनता, तीसरा चयनात्मकता, चौथा तत्परता, पांचवा अस्थिरता, छठवां सीमित विस्तार, सातवां अन्वेषणात्मक और आठ नंबर गतियों में समायोजन। अब अगला, attention role in education. Education के क्षेत्र में अटेंशन की भूमिका अहम है, क्योंकि education is a part of life, इसीलिए इस क्षेत्र में अटेंशन के निम्नलिखित अहम भूमिका है। एक, उद्यम सृष्टि। विद्यार्थी को अपने किसी भी कार्य के संपादन के लिए सबसे पहले उद्यम की जरूरत होती है। अटेंशन ही विद्यार्थी को अपने विषय में रुचि जगाकर उसमें लगे रहने में मदद करता है। दूसरा, चरित्र निर्माण। चरित्र के निर्माण के लिए सद्गुणों एवं अच्छी आदतों का विकास अनिवार्य होता है। यह तभी हो सकता है जब विद्यार्थी अपने तन मन के प्रति सचेत हो और इसके लिए अटेंशन की अहम भूमिका है। और तीसरा, पाठ्यक्रम तथा अवधान। शिक्षा की सफलता पाठ्यक्रम के उचित निर्धारण पर निर्भर करती है। पाठ्यक्रम इस प्रकार का होना चाहिए कि बालकों का अटेंशन इसके प्रति बना रहे। इसके साथ ही पूरा हुआ। अब अटेंशन, अब हम अगले भाग आठ में देखेंगे इंटरेस्ट। धन्यवाद।